हेलो फ्रेंड्स आज मैं आको ताने जा रही हूँ डिजाइनर नेक जिसमें हम पाइपिंग का यूज करेंगे और लूप्स लगाएंगे बटन लगाएंगे और उसके अपर हाफ हाई नेक बहुत ही इजी टाइप में आपको सिखाऊंगी और प्लीज मेरी वीडियो को सब्स इक हम यहां पर अपना जाएंच का निशाण लगाऊंगी जिसका मैं यह सूट बना रही हूँ वह तो मैं यहां पर नशाहां लगाऊंगी तीन का नहीं और उसके बाद यहाँ पर मैं 7 इंच का निशान लगाऊंगी गला भी छोटा बनाना है मेरेको उसको हम यहाँ से मिला देंगे और उसके बाद हम यहाँ से राउंड शेप देंगे राउंड शेप देने के बाद हम यहाँ से 1-1 इंच का पूरा आउटर एरिया है जो हमारा भार का है यहाँ से हम 1-1 इंच में निशान लगाएंगे यह पट्टी हम गला पलटेंगे इसलिए हम निशान लगाएंगे यहाँ पर 1-1 इंच के बाहर उससे पहले मैं यहाँ पर बिल्कुल 1-1 इंच का निशान लगाएंगे जो मुझे यहाँ से कैंची से कट करना है क्योंकि हम यहाँ पर कट करेंगे और मैं गाँगी कट हम क्यों कर रहे हैं यह निचे का डिजाइन है हमारा जो निचे का डिजाइन है यहाँ से मैं आठ इंच लूँगी और 8 इंच के उपर मैं एक 1 इंच का और यहाँ पर निशान लगाऊंगी इधर 1 इंच का ठीक है अब मैं यहाँ से इसको हल्का सा 1 इंच का कट करूँगी ठीक है, सुई वन ट्वाइंट के कट करूंगी, अब आल अवर मैं यहां से पूरा एक एक इंच तक नीचे ले जाओंगी, यहां से भी हम एक इंच का लगाएंगे, अब हम इसको पूरा मिला देंगे, जो हमारा यह है, इसको पूरा हम नीचे तक मिला देंगे, अब हमने यहां पर जो हमने एक इंच का निशान लगाए था, वो एक इंच का निशान हमने इस तरीके से यहां पर लगाना है, वो एक इंच का निशान हमने इधर लगाना है, और इसको हमने अब स्लांटिंग में कर रहा है, इसको अब हम कट करेंगे, इस तक इसको कट करेंगे इसको, पूरा आउटर एरिया हम कट करेंगे कि ऊएध्यान रहे जहाँ पे हमने यह 1 इंच का निशान लगाया है यह एक इंच का यहां तक हमने इसे निचे नहीं काटना है इसके उपर काटना है वो भी जो हमने एक पॉइंट लिया है यह रेखे और इसको यह हमारा एक्स्ट्रा था कपड़ा इसे यहां से काट देंगे पेस्टिंग और इसे हम अंदर से भी निकालेंगे अब इसे हम अपने जो हमें कपड़ा पलटना है अपना कंट्रास्ट में उस कपड़े पर लगाएंगे अच्छे से प्रेस करके उसको चिपकाएंगे और इसके उपर हम जो हमारी पेस्टिंग बची है जब गला खुलेगा तो इस तरीके से होगा यह देखें इसे अब हम क्या करेंगे अपनी जो हमारा कपड़ा उसके लगाएंगे जब कपड़े पेस्टिंग और लगाएंगे कि यह ठिक होके जो हम सिलाई करें तो यह अच्छे से कवर हो जाए अब हमने पने गले को चुकाए लिया है पने कपड़े पर यह देखिए और हमने क्या करना है जो इसका बाहर का एरिया है यहाँ पर हमने चलानी है इसके लाएट कहाँ जब इसे हम टर्न करेंगे तो यह बिल्कूल जो इसकीव है बिल्कुल पॉफ agreement आएगा और जो इसको हमारों सबस्क्ते का जब दो प्रेश और खुंदें इसे स्केटे करें कि अचे से फोल्ड करने से अप्रूना तो हमने इसको sly लगा लिया है ये देखें ये पूरी sly ज़र आ दिये निचे से sly लगा जब लगाते हैं तो माई finishing आ जाए थी है इसको हम टर्न करेंगे इसी sly के according कच्छी sly लगाएंगे मोटे बख्या होता है जो वो लगाएंगे आप चाहें तो प्रेस से कर सकते हैं मैं यहां पर बख्या लाकर बाद में चम्मा से गले को लगा दूँगी तो मैं आसे इसको कच्छी sly को उधेर दूगा और पूरे में आप इस तरीके से ही कच्छा sly कर सब्सक्राइब है और ये हम हिसकी ऊपर बख्याइन पहले हम सेंट्र की जिए राइं लगाएंगे हीस विए सेंट्र दोनों के संट्र एक दूसरे के साथ रहें है िसे स्रिच करेंगे पूरा इधर से लाके इधर तक जो हमने यह वन पॉइंट रखा है बिल्कुल पॉने से लाके फिर दुबारा हूपर जाएंगे अब हमने इसके बीच की है यह इधर पर एक क्वाइन से चलाना है जो हम नीचे आएंगे तो हमें सुई को रोगना है और इसको टर्ण करके इस तरीके से मोडना है कि हमारी दूसरी साइड पर यह चलाएंगे और उसके बास हमने जो हमारी राउंड है इसको भी इस तरीके से कवर कर देना है जब हम कट करेंगे इसको तो हमने बीच में से करना है दोनों सलाईयों के आसपास से नहीं करना कि दोनों सलाईयां कट जाएं तो हम ऐसे करेंगे कि बीच में से करना है इस लइकने करना है लग और ले askpark कटने ही, अब हम इसे करेंगे भूपर दोनों सलाइयों में कोईभी कटने ना हो जा हम सीदि साइड अपनी इसअयट की अपने भी डेजाइन को फॉल्ड करेंगे आज को हम सीधा कर लिया है हमने अपनी शर्ट की सीधी साइड कर लिया है अब इस पर हम टॉप की स्लाई लगाएंगे जो कौणर ये होती है और जो कोई थोडि सी शार्थ चीज़ हो आप उससे इसकी निकाल सकते हैं इसके कौर्णर निकाल सकते हैं इस तही कसे अब इसको हम sly लगाएंगे जो हमने नीचे का लेगाला है इसके पूरा हम sly लगाएंगे कोने की हमने अपने यह डोरी बनाई है यह देखें पर डोरी बनाई फिर हमने जो बचा वक्ष साइटो कपड़ा था उसको हमने टर्न करके इसके अंदर ही फोल्ड कर दिया अब हम क्या करेंगे इसको फाइटिंग लगाएंगे इसकी डोरी की इस तरीके से पाइपिंग के लिए सिंगल बुटता ही विट करें और सारे में ही आपने विचे तक इस तरीके से ही पाइपिंग लगानी है अब हमने फना नेक को त्यार कर लिया है और इसकी बैक में हमने ये पाइपिंग के लगाने हैं कि ये राम से फलक जाए मतलब ये बैट जाए अब हमने पत्ती सीधी अपनी पत्ती रखनी है इस तरीके से फोल्ड कर देना है पत्ती को कि सारा जो है ये अंदर छुप जाए फिर उसके हमने इसकी जो पट्टी के सेंटर में ही टैंसिल से निशान लगाना है और अपनी जो डोरी मुनाई है लूप्स को हमने तयार करना है इस तरीके से इसके सेंटर में आपनी डोरी को स्ट्विच करते जाएं आप चाहे तो बेसकते है कि आप पास पास लगा सकते हैं। नहीं आपने इस तरीके से लगाने है इसे पिर हम अपने कमीच के पीश मी के लगाईंगे हम अपनी इस डोरी को हम बीश में करेंगे इस तरीके से इसके उपर हम इस सारे लूप से हम इसके बाहर निकाल लेंगे हम इसे जो में लुप से बहार निकाली है इसे हमने स्टेच करना है इस साइड और सारी की सारी हमने इस तरीके से निचे तक आके जो हमारी पाइप लगाई है हमने और इंज कलर की इस पे चढ़ा करना के हमने इस तरीके से इसके उपर चढ़ा के इस तरीके से हमने इसके उपर भी हमने स्टेच कर देना है बस हमार नेक तयार हो गया है आगे मैं आपको उत्ताती हूं इसे और मॉडल लो किस तरा किसे दी जाए अब हमने हमार नेक तयार हो गया है इसके उपर हाइनेक लगाना चाते है हाफ हाइनेक जो फटा फट से हो सके कोई बिना बर्शानी के आपने के करना है यहां से इसको मैंने यह साड़े बारा इंच का हाइनेक लिए लिया है इसको हम राउंड शेब दिए और करेंगे इसको उसके अपने कपड़े पे कपड़े पे लगाएनगे अब हम इसकी अपने जो मैंने हार्फ कॉलर काटा है इसके ओपर कच्चा स्लाई करेंगे बख्य वाली स्लाई होती है बो करेंगे इसके हम कपड़ा उल्टा होना चाहिए इसके बाद मुझे बिल्कुल इस पॉइंट से वन पॉइंट से मुझे यहां पे इसको सिलना है पके से कच्छा स्लाइनिक करना इसके बाद मुझे इसको फोल्ड कर देना है इस कपड़े को और इसकी यहां से इसके डबल करके इसको फोल्ड जो हम यहां से लेते हैं इसकी शेप के लिए हमने लेनी है पकाजूर करना है और यहां पे आके पका जो करना है जो इसकी शेप है प्रॉपर अब उसी पर चलना है और जो इसकी शेप है प्रॉपर इस तरीके से आपने दूर साइड भी चलना है अब हमने इसके उपर से भी कपडा काट दिया है जो हमने फोल्ड करना हैसे हम प्रेस करेंगे हम भूं कि अपना ही जैने जो हाफ का त्यार कर लिया है अब Highnix ने हो आप़िग लगानी है जो हमने पाइपंग बनाई भी थी इस पाइपिंग को हमने उछटी तरह लगाना है सीधा पाष़ हमारा ये है जिस में पाइपिंग लगानी है इस तरीके से पाइपिंग हम नीचे रखनी है थोड़ी सी निकाल के रखनी है पाइपिंग रखनी है तो आपने बहुत ही अराम से पहले अपनी मशीन को आपको सुई को ठाना पड़ेगा फिर आपको रखना पाइपिंग है इस तरीके से आपने सारी दूसरे पासे तक ऐसे ही लेके जानी है अब हमने अपना पाइपिंग लगा दी है और जो यह सारा है इस पास से आएगा इसको हमने डोरी को ही अंदर फॉल्ड कर दिया था कि यह जो धागे निकल जाते हैं मैं हापे अवरलोक नहीं कर रहे हूँ ठीक है अब हमने जो हमने आपे आदा इंच कंदी दबाई थी अपनी सूट की वहां से हम इतना ही कट करेंगे ठीक है साइडों से कट करेंगे और इसको हम पीछे की साइड यूं मिला देंगे इस तरीके से मिसके सिलाई करेंगे इसको हम सीधी सिलाई कर देंगे उल्टी तरफ तरफ जो हमारा यह है सेंटर है वहां पर हलका साइड़ कट लगा है बिलकुल हलका साइड़ और अपने अपने यह पर नचाना करेंगे शर्ट को सीधा करेंगे और हमने पने सेंटर से सेंटर को मिलाना है जो यह सेंटर था शर्ट का इस शर्ट को हमने यूं मिलाना है चीक है आप इसमें ओवर लोग भी कर सकते हैं मैंने ओवर लोग नहीं करिये इस तरीके से इसको बिल्कुल मिलाते आना है इस लाइन है एक तरीका मिलाको जाया था कि आपको सेंटर से सेंटर मिलाके इस तरीके से भी करना है कि आपने भीशे पका कर दिया सेंटर से और फिर आपने इसको स्टिच किया लेकिन एक तरीका और भी है कि आपने फिर सेंटर सेंटर को मैच करना है इस तरीके से हमारा सेंटर मेल दिया है, आप इसे क्या करेंगे, इस तरीके से यूँ लखि सकते हैं, आपने इसे यूँ रखा सीदा रखा और अपनी जितना आपको दबाना है, आप उतना दबा सकते हैं किसे आप यूँ जितने भी धागे बागे निकल रहे हैं सब को अंदर करना है और जो हमने ये फोल्ड किया था अपनी शिर्ट का कट करके इसको भी हमने अंदर रखना है हा का शेंटर सेंटर को देख लिए हाँ इस तरीके सेच्जिश कली है अब मारा मैक्सिमम् कुळ दूरा नाक त्यार हो गया है हमाँ पुरा नग तयार हो गया है, piping लग गया है, loops लग गये हैं, under piping है और half collar किया piping है, अब हम इसे बटन लगाएंगे, इस तरीके से हम सारे बटन लगा देंगे अपने, प्लीज मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करें और bell icon दबाएं ना भूले, thank you so much. झालय है, झालय है, ऑ्ली टूले आवियो को से हम सारे दोग गया है, वी आप एदिए लूले ए시죠, भी, प्लीम है, एँपने तर को सो the לצי